Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing well. मैं vicky kumar bahadur आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपने youtube channel rahul commerce academy में। BMT class 12 का जो चैप्टर हम लोग मैट्रिक्स पढ़ रहे हैं एक्सरसाइज 7A, आज उसमें हम लोग बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे। आज हम लोग बेसिकली मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने वाले क्वेश्चंस को पढ़ेंगे कि आखिरकार मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई किस तरीके से किया जाता है, क्योंकि एग्जाम में मल्टीप्लाई वाला मैट्रिक्स का ही जो है वो क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो आज हम लोग एक्सरसाइज 7A का जो है क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर 11 और क्वेश्चन नंबर 12 को पढ़ेंगे, जिसमें पढ़ने के बाद हम लोगों को जो है मैट्रिक्स का पूरे बेसिक कॉन्सेप्ट और मैट्रिक्स को किस तरीके से मल्टीप्लाई किया जाता है वो समझ में आ जाएगा। इससे पहले मैट्रिक्स क्या है और साथ ही साथ मैट्रिक्स एक्सरसाइज 7A के बाकी क्वेश्चंस, इसके साथ साथ BMT के बाकी चैप्टर्स और ACCOUNTANCY, बीएसटी, इंग्लिश, इकोनॉमिक्स, उन सब का वीडियोज ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। अगर आप देखना चाहें तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या ऊपर आई बटन में जाकर के आप उन्हें चेकआउट कर सकते हैं। अब सबसे पहले हम लोग जो है वो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं 7A का, 8, 11 और 12। और हम लोग सबसे पहले जो है वो क्वेश्चन नंबर 12 को करते हैं कि क्वेश्चन नंबर 12 को किस तरीके से बनाना है। फिर उसके बाद हम लोग 8 भी बनाएंगे, 8 के बाद बाद हम 8 के बाद हम लोग 11 भी पढ़ेंगे। और अभी सबसे पहले हम लोग जो है वो पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 12 को। किसको पढ़ते हैं जो बेसिकली हम लोग क्वेश्चन नंबर 12 को पढ़ते हैं। ठीक है, चलो आओ अब देखो क्वेश्चन नंबर 12 में क्या बोला। बोला गया है एक मैट्रिक्स दिया है ए, जिसके एलिमेंट्स है रो में है, फर्स्ट रो है 1 2 3, सेकंड रो है 4 5 6, और यहाँ पे 2 इंटू थ्री इसलिए लिखा है क्योंकि इस मैट्रिक्स में आप देखोगे तो ये जो मैट्रिक्स ए है, देखो यहाँ 1 2 3 ये रो 1 है और 4 5 6 ये रो 2 है। तो बेसिकली यहाँ पे रो 2 है और ये कॉलम जो है 1 से 4 1 कॉलम है, ये दूसरा कॉलम है और ये हम लोगों का तीसरा कॉलम यानी कॉलम 3 है। तो बेसिकली मैट्रिक्स अगर 2 इंटू थ्री लिखा हुआ है इसका मतलब है कि ये 2 रो और 3 कॉलम का मैट्रिक्स है। सेम ऐसे ही यहाँ एक मैट्रिक्स दे रखा है बी, ये जो मेरा मैट्रिक्स बी है 7 8 पहला रो है, 9 10 सेकेंड रो है और 11 12 जो है वो थर्ड रो है, यानी यहाँ लिखो लिखा गया है थर्ड रो। और कॉलम जो है वो बेसिकली देखो ऊपर से नीचे आया हुआ है, यहाँ पे कॉलम 7 9 11 और 8 10 और 12, तो ये दो रो है तो यहाँ लिखा गया है 2। ठीक है, समझ में आ गया। तो 2 इंटू थ्री का मतलब है 2 रो 3 कॉलम और 3 इंटू टू का मतलब है 3 रो 2 कॉलम, क्योंकि हम आप लोगों को पहले भी बताए हैं कि मैट्रिक्स को जो है वो रो इंटू कॉलम के फॉर्म में लिखा जाता है। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं कि आखिरकार निकालने क्या बोला। हम लोगों को बोला गया है यहाँ एक मैट्रिक्स अगर ए है और दूसरा मैट्रिक्स अगर बी है तो हमको फाइंड आउट करने बोला है value of A B. A B का मतलब है ए इंटू बी। अब सबसे पहले आप लोगों को हम एक नोट्स लिखा रहे हैं, इस नोट्स को आप पहले नोट डाउन करना। ठीक है, जब कभी भी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने बोलेगा तो multiplication का क्या रूल होता है, मल्टीप्लाई करने का क्या रूल होता है, मल्टीप्लाई का रूल्स। जब कभी भी मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने बोलेगा तो मल्टीप्लाई का क्या रूल है याद रखना, हमेशा मल्टीप्लाई होता है रो इंटू कॉलम। इस चीज को आप हमेशा याद रखोगे, हमेशा मल्टीप्लाई होता है रो इंटू कॉलम। हमेशा रो से कॉलम को मल्टीप्लाई किया जाता है, कभी भी कॉलम से रो को मल्टीप्लाई नहीं किया जाता है। ना तो रो को रो से मल्टीप्लाई करेंगे, ना कॉलम को कॉलम से, हमेशा रो इंटू कॉलम होता है। इसको माइंड में डाल के रखो। अब अगर मान लो एक मैट्रिक्स अगर तीन रो और तीन कॉलम का मैट्रिक्स है तो सबसे पहले रो वन से जो है हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, रो वन से मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वन को, फिर उसी रो वन से मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम टू को, फिर उसी रो वन से मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम थ्री को। यानी अगर तीन रो तीन कॉलम का मैट्रिक्स है तो रो से कॉलम को तब तक मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक कॉलम कंप्लीट ना हो जाए। वैसे ही सिमिलर अब हम लोग रो टू से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम लोग सबसे पहले रो टू से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग कॉलम वन को, फिर हम लोग रो टू से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग कॉलम टू को, फिर हम लोग रो टू से मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम थ्री को। ठीक है, आया समझ में? फिर आगे सिमिलर इसी तरीके से हम लोग आएंगे तीसरा रो में और तीसरा रो से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे, तीसरा रो से मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम वन को, फिर तीसरा रो से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग कॉलम टू को, फिर तीसरा रो से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम थ्री को। इस चीज को याद रखना, यानी रो से कॉलम को मल्टीप्लाई करना है और एक रो से कॉलम को तब तक मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक रो से जो है वो सारा कॉलम मेरा मल्टीप्लाई ना हो जाए। ठीक है, आगे समझ में? रो इंटू कॉलम, रो से कॉलम को तब तक मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक रो से सारा कॉलम मल्टीप्लाई होके कंप्लीट ना हो जाए। ठीक है, चलो अब आते हैं, अब इसी बेस पे इसको आप लोग नोट डाउन कर लो क्योंकि इसको इरेज कर रहे हैं। ठीक है, स्क्रीनशॉट लेके इसको नोट डाउन कर लो। अब हम लोग क्योंकि इसका क्वेश्चन बनाएंगे तो हम इसको इरेज कर रहे हैं। ठीक है, चलो इरेज करते हैं। अब हम लोग जो है इसका एक क्वेश्चन बनाते हैं, एक क्वेश्चन क्या तीन क्वेश्चन बनाएंगे। इसके बाद जो है मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करने का आप लोग जो है वो मास्टर बन जाओगे। ठीक है, चलो इरेज करते हैं जल्दी जल्दी जल्दी। ओ, हो गया इरेज। <laughs> चलो आओ, तो ये हम लोगों का बेसिकली क्वेश्चन था। ठीक है, तो अब हम लोग मल्टीप्लाई करते हैं। तो सबसे पहले ए इंटू बी निकालने बोला है, तो सबसे पहले जो निकालने बोला है हम लोग यहाँ वो लिख लेंगे। तो हमको निकालने बोला है ए बी, ए बी का मतलब ए इंटू बी, यानी मैट्रिक्स ए से बी को मल्टीप्लाई करेंगे। तो मैट्रिक्स ए मेरा बेसिकली है one two three four five six, ये मेरा मैट्रिक्स ए है। मल्टीप्लाई करेंगे मैट्रिक्स बी को, मैट्रिक्स बी है मेरा seven eight nine ten eleven twelve. अब देखो मल्टीप्लाई करेंगे तो आओ यहाँ पे मल्टीप्लाई करके लिखेंगे क्या आएगा। अब ध्यान से समझना, रो इंटू कॉलम, वर्ड को याद रखना, रो इंटू कॉलम। तो अब ध्यान देना, यहाँ जो मैट्रिक्स ए है, यहाँ देखो, यहाँ जो मैट्रिक्स ए है मेरा, देखो यहाँ पे रो में क्या है वन टू थ्री, ये जो रो है इससे मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम को। याद रखना रो को मल्टीप्लाई करेंगे कॉलम से, इस सिंबल को याद रखना, रो से किसको मल्टीप्लाई करेंगे, कॉलम को, और पहला डिजिट से पहला डिजिट को। तो ध्यान से याद रखना, रो इंटू कॉलम करेंगे तो यहाँ पे सबसे पहला एलिमेंट क्या है, देखो यहाँ वन है, वन से मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ जो पहला नंबर पे है वन इंटू सेवन, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करेंगे वन इंटू सेवन को, क्लियर। फिर उसके बाद प्लस देंगे। अब ये देखो सेकंड, यहाँ पे देखो फर्स्ट रो का सेकंड पॉइंट क्या है, टू है, तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे इस नाइन को, तो टू इंटू नाइन करेंगे तो यहाँ लिखेंगे टू इंटू नाइन, फिर प्लस देंगे, यहाँ देखो थ्री है, थ्री है ये, तो थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग ग्यारह को, तीन से हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे ग्यारह को। आई मेरी बातें समझ में? रो इंटू कॉलम, रो में जितना डिजिट है उतना कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, पहला से पहला को, दूसरा को दूसरा से, तीसरा को तीसरा से। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब देखो ये तो पहला रो से पहला कॉलम मल्टीप्लाई किए हैं, हाँ सर, लेकिन अब गौर ये करना अभी और भी तो बचा है, ये पहला रो से ही इस सेकेंड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, क्योंकि हम बोले हैं रो को कॉलम से तब तक मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक कंप्लीट ना हो जाए। तो अब फर्स्ट रो से सेकेंड कॉलम को हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। आया बात समझ में? अगर एक और रो, एक और कॉलम रहता तो उसी रो से एक और कॉलम को मल्टीप्लाई करते। तो अब पहला से पहला डिजिट को मल्टीप्लाई करेंगे, यहाँ देखो वन है, वन है और यहाँ देखो क्या है, एट है। अब थोड़ा जगह छोड़ के, क्योंकि ये सेकेंड रो में जाएगा, तो वन इंटू सेवन करेंगे तो थोड़ा जगह छोड़ के, हाँ वन इंटू सेवन करेंगे, फिर प्लस, हर मल्टीप्लाई के बाद एक प्लस डालना है, ठीक। फिर इसके बाद ये टू है, टू को मल्टीप्लाई करेंगे टेन से, तो टू इंटू टेन करेंगे, फिर ये थ्री है तो यहाँ प्लस लिखेंगे, फिर थ्री इंटू क्या करेंगे हम लोग, नीचे क्या है ट्वेल्व, ट्वेल्व से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। चलो जी सब चीज समझ में आ गया? हाँ सर समझ में आ गया। अब इसको थोड़ा सा कर देते हैं इरेज, ठीक है, इसको क्या करते हैं इरेज, ठीक है सर। चलो रो से कॉलम को मल्टीप्लाई कर दिए, इसको हम लोग चाहें तो यहाँ से हम लोग कर सकते हैं इसको क्लोज। अब ध्यान से समझना, एक रो से ना कॉलम को मल्टीप्लाई किए। अब क्वेश्चन देखो, यहां देखोगे तो आप पाओगे ये आपका सेकेंड रो बचा है, बचा है सेकेंड रो, तो इस सेकेंड रो से पहले इस कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे, फिर उसी सेकेंड रो से सेकेंड कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे। आया समझ में? तो अब हम लोग आते हैं सेकेंड रो पे, अब आएंगे सेकेंड रो पे, तो देखो कैसे मल्टीप्लाई होगा। ये जो सेकेंड रो है, इस सेकेंड रो से पहले मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग फर्स्ट कॉलम को, ठीक है। तो नीचे में सेकेंड रो नीचे है, तो देखो यहाँ पे फोर है, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे सेवन को, ठीक है। तो पहले फोर इंटू सेवन करेंगे, फिर प्लस देंगे, देखो यहाँ पे फाइव है, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग नाइन को, तो फाइव इंटू नाइन, फिर प्लस देंगे, देखो यहाँ पे सिक्स है, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन को, सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे इलेवन को, ठीक है। तो फर्स्ट रो से कंप्लीट कर दिया, फर्स्ट रो से हम लोग सॉरी सेकेंड सेकेंड रो से फर्स्ट कॉलम को मल्टीप्लाई किए। अब ये जो मेरा सेकेंड रो है, इसी सेकेंड रो से, ये जो सेकेंड रो है, इसी सेकेंड रो से हम लोग सेकेंड कॉलम को भी मल्टीप्लाई करेंगे। हाँ सर, तो जगह छोड़ के, तो देखो यहाँ पे फोर है, फोर को मल्टीप्लाई करेंगे किससे, एट से। तो यहाँ लिखेंगे हम लोग फोर इंटू एट, फिर प्लस देंगे, फाइव है, फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे टेन को, तो फाइव इंटू टेन लिखेंगे। फिर ये सिक्स है तो प्लस सिक्स को फिर हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे किससे, ट्वेल्व से करेंगे मल्टीप्लाई। आया मेरा बात समझ में? बोलो आया कि नहीं आया? हाँ सर आया समझ में। अब सबको मल्टीप्लाई करके जोड़ दो, आंसर आपके हाथ में आ गया। ठीक है सर, चलो जोड़ते हैं। तो अब सबको पहले मल्टीप्लाई करेंगे, इसके बाद जो है वो जोड़ेंगे। तो सात एकम सात होगा प्लस नौ दूनी अठारह होगा प्लस ग्यारह तिया तैंतीस। इधर देखो सात एकम सात प्लस पाँच दस दूनी के बीस प्लस बारह तिया छत्तीस, सात चौके अट्ठाईस, नौ पच्चे पैंतालीस और ग्यारह छक छियासठ। यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे, आठ चौके बत्तीस, पाँच दहिया पचास और यहाँ करेंगे बारह छक बहत्तर। ठीक है, अब इन सबको जोड़ दो। ठीक है सर, चलो जोड़ देते हैं, जोड़ देते हैं तो मेरा आंसर निकल करके आ जाएगा। चलो अब इन सबको हम लोग क्या करते हैं, यहाँ पे ऐड कर देते हैं। तो भाई सात अठारह और तैंतीस को जोड़ेंगे, सात अठारह और तैंतीस को जोड़ेंगे तो ये मेरा आ, जोड़ करके जो है ये फिफ्टी एट आएगा। इन सबको जोड़ेंगे तो ये मेरा सिक्सटी फोर आएगा। इन सबको नीचे वाला को जोड़ेंगे तो जोड़ करके मेरा वन थर्टी नाइन आएगा और इन सबको जोड़ेंगे तो जोड़ करके मेरा वन फिफ्टी फोर आएगा। ये मेरा हो गया आंसर। आया समझ में? याद रखना रो को कॉलम से मल्टीप्लाई करना है और रो से कॉलम को तब तक मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक सारा रो से कॉलम जो है वो मल्टीप्लाई ना हो जाए। फर्स्ट रो से फर्स्ट कॉलम, फर्स्ट रो से सेकंड कॉलम, फर्स्ट रो से थर्ड कॉलम कंप्लीट हो गया। अब सेकंड रो, सेकंड रो से फर्स्ट कॉलम, सेकंड रो से सेकंड कॉलम, सेकंड रो से थर्ड कॉलम कंप्लीट। अब थर्ड रो में आएंगे, थर्ड रो से फर्स्ट कॉलम, थर्ड रो से सेकंड कॉलम, थर्ड रो से third column, row into column तब तक मल्टी मल्टीप्लाई करते जाएंगे जब तक सारा रो से कॉलम जो है वो मल्टीप्लाई ना हो जाए। इज इट क्लियर? ठीक है सर, आया समझ में? प्रैक्टिस करना एक बार, प्रैक्टिस करते ही आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। ये ट्वेल्व नंबर था, अब आगे बढ़ते हैं। सपोज कर लो अब आ गए लो इलेवन नंबर क्वेश्चन पे। ये यहाँ पे देख लो इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है। क्या बोल रहा है भाई इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन में? ए और बी का मान निकालिए। ए और बी दो मैट्रिक्स दिया है, ए और ये बी। चलो ए और बी का मान निकालने बोला तो सेम, फिर मल्टीप्लाई करते हैं ए बी। तो मैट्रिक्स पहले ए का वैल्यू लिखो, तो ए का वैल्यू है सिक्स फोर टू। इसके बाद यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे मैट्रिक्स बी, मैट्रिक्स बी क्या है भाई चौदह दस और छः। ठीक है, चलो अब अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो अभी हम आपको मल्टीप्लाई का क्या रूल बताए थे, रो इंटू कॉलम। ठीक है, तो चलो देखो रो से कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ देखो रो क्या है सिक्स, रो से कॉलम को मल्टीप्लाई करेंगे यानी फोर्टीन को। ठीक है, तो मल्टीप्लाई होगा सिक्स इंटू फोर्टीन।
हो गया। अब तो कॉलम में कुछ नहीं है, हो गया। अब इसी रो से यही जो सिक्स है उससे मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग सेकेंड कॉलम टेन को, ठीक है। तो दूर जा करके थोड़ा सिक्स इंटू टेन करेंगे। अब इसी सिक्स से हम लोग सिक्स को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स इंटू सिक्स, क्योंकि ये हम लोगों का थर्ड रो बना, आया समझ में। अब वैसे ही ये तो फर्स्ट रो से हम लोग तो कर दिए, फोर से तो मल्टीप्लाई कर दिए ना भाई, सबको सिक्स से मल्टीप्लाई कर दिए। हाँ चलो इरेज करते हैं। अब आएंगे सेकेंड रो में, तो सेकेंड रो में फोर है तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन को, तो फोर से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग किसको, फोर्टीन को, फिर फोर से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग टेन को, फोर से मल्टीप्लाई करेंगे टेन को, फिर हम लोग टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स को, टू से मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स को, हुआ। अब ये देखो हम लोग मल्टी, सॉरी टू से नहीं जी, टू कहाँ से, फोर आ, फोर से होगा ना मल्टीप्लाई, सेकेंड रो फोर था ना, फोर हो गया। अब आएंगे हम लोग थर्ड रो पे, थोड़ा इसको ऊपर से इरेज करते हैं। अब आएंगे हम लोग थर्ड रो पे, तो थर्ड रो पे देखो टू है तो टू से मल्टीप्लाई करेंगे पहले फोर्टीन को, टू से मल्टीप्लाई करेंगे फोर्टीन को, फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे टेन को, फिर टू से मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग सिक्स को, ठीक है। अब इसको मल्टीप्लाई करके हम लोग जोड़ देंगे, जोड़ के आंसर आ जाएगा। तो जब हम लोग चौदह को छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो हम सबको पता है चौदह छक चौरासी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ मेरा साठ हो जाएगा, ये छः छक छत्तीस हो जाएगा, ये मेरा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, ये मेरा चालीस हो जाएगा, ये मेरा छः चौके चौबीस हो जाएगा। थोड़ा सा ऊपर करते हैं इसको, ठीक है चलो। इसके बाद यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो चौदह दूनी अट्ठाईस हो जाएगा, दस दूनी बीस हो जाएगा और छः दूनी बारह हो जाएगा। ये मेरा आंसर निकल करके आ गया। बोलो कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं है। अगर आपको पता चल गया कि रो इंटू कॉलम मल्टीप्लाई करना है तो रो इंटू कॉलम मल्टीप्लाई करके आंसर निकाल करके ला देंगे। हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, बन गया, ठीक है। चलो एक और लास्ट क्वेश्चन है उसको भी कर लेते हैं। देखो ये है हम लोगों का क्वेश्चन नंबर एट। देखो क्वेश्चन नंबर एट पे क्या दिया, दो मैट्रिक्स दिया है ए, एक मैट्रिक्स दिया है B, A plus B into A minus B. देखो ये दोनों निकालने बोला, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग निकालते हैं, आओ ए प्लस बी। अब बताओ ए प्लस बी का मतलब क्या होता है, दोनों मैट्रिक्स को जोड़ो। तो मैट्रिक्स ए देखो जब जोड़ेंगे तो यहाँ तीन है और यहाँ एक है, तो तीन और एक चार होगा। फिर दो और जीरो को जोड़ेंगे तो ये दो होगा, फिर जीरो और एक को जोड़ेंगे तो एक होगा, फिर पाँच और दो को जोड़ेंगे तो ये सात हो गया, ए और बी आ गया। वैसे ही अब ए माइनस बी निकालने बोला, ठीक है, तो पहले ए माइनस बी निकालो। अब जोड़ने के जगह दोनों को आपस में क्या करना है, घटाना है, तो आओ घटाते हैं। तो देखो यहाँ पे ये क्या है भाई, तीन, तीन माइनस एक करेंगे यानी तीन से एक घटेगा तो दो बचेगा, दो से जीरो को घटाएंगे तो दो बचेगा, जीरो से एक को घटाएंगे तो ये माइनस एक बचेगा, पाँच से दो को घटाएंगे तो ये मेरा तीन बचेगा। तो A plus B A minus B दोनों आ गया। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करने बोला है तो नाउ मल्टीप्लाई करते हैं हम लोग, A plus B into A minus B, यही ना बोला था। तो आओ मल्टीप्लाई करते हैं, तो ए प्लस बी का वैल्यू कितना है वो लिखो। तो यहाँ फोर है, टू है, वन है, सेवन है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे ए माइनस बी से, ए माइनस बी है two, two minus one three. अब बताओ जी, क्या आप लोग रो इंटू कॉलम मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हो? सर कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं सर। रो इंटू कॉलम का मतलब है पहले फोर और टू से मल्टीप्लाई करेंगे टू माइनस वन को, उसके बाद फोर और टू से माइनस करेंगे टू और थ्री को, रो में लिखेंगे, फिर सेकंड कॉलम में आएंगे, इसके बाद क्या में आएंगे हम लोग जी, सेकंड कॉलम में आएंगे। सेकंड कॉलम में आकर के जो है हम लोग सेकंड कॉलम से उसको मल्टीप्लाई करेंगे। आया समझ में? तो रो इंटू कॉलम इस तरीके से जो है वो मल्टीप्लाई करके आ जाएगा। ये क्वेश्चन आपके लिए छोड़ रहे, इजी है भाई, एक क्वेश्चन तो कम से कम आप लोग प्रैक्टिस करोगे ना, तो ये क्वेश्चन आप लोगों को छोड़ रहे हैं। इस क्वेश्चन को आप लोग कमेंट करके हम लोग हमको जो है इसका आंसर आप लोग हमको जरूर बता दोगे, ठीक है। और हमको पूरा यकीन है एकदम ईजी क्वेश्चन है जी, आराम से आप लोगों से जो है ये क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। हो गया एक्सरसाइज सेवन ए हम लोगों का हो गया खत्म। क्या खत्म हो गया भाई हम लोगों का? Exercise seven, exercise seven A जो है वो हम लोगों के लिए हो गया खत्म, ठीक है सर, अच्छी बात है। अगर एक्सरसाइज सेवन ए खत्म हो गया तो इसके तुरंत बाद जो है हम लोग एक्सरसाइज सेवन बी को हम लोग इसके नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। सेवन बी सबसे ज़्यादा लंबा है, तो सेवन बी पे दो या तीन क्लास आएगा क्योंकि वो बहुत लंबा चैप्टर है, ठीक है। तो दो या तीन क्लास में हम लोग जो है एक्सरसाइज सेवन ए और सेवन, सेवन बी को जो है वो कंप्लीट करेंगे, क्योंकि उसमें कुछ कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी आएगा, ठीक है। I hope video पसंद आई, I hope multiplication का रूल समझ में आया। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर और कमेंट करो, और जो भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं सब्सक्राइब कराओ, क्योंकि ट्वेल्थ का बाकी सब्जेक्ट भी जो है हम लोग इसी तरीके से कवर करेंगे, ठीक है। और अगर Telegram channel Rahul commerce academy को नहीं ज्वाइन किए हैं तो टेलीग्राम चैनल को जो है आप लोग जरूर से जरूर ज्वाइन करके रख लेना, क्योंकि जो भी न्यूज अपडेट नोटिफिकेशन है वो सब चीज़ जो है आप लोगों को वहीं मिल जाया करेगा, ठीक है। चलो बाय, टेक केयर।